हालो फ्रेंड्स, वेलकम टो दिस वीडियो और आज की इस वीडियो में हम आपको टैली प्रैम की एक और लेटस्ट और यूसफ़ल टीडियल फाइल के बारे में बताएंगे इस टैली की मद़स से हम टैली सौफ़वیर के अंदर जो हमारा टैक्स इनवोईश होता है उसके फार्मेट को चेंज कर सकते है उसके format को एक simple way के अंदर यूज़ कर सकते हैं यानि जो tally के अंदर by default हमारा tax invoice होता है उसके अंदर काफी सारी information ऐसी होती है जो काफी business के अंदर useful नहीं होती है कुछ businesses के अंदर उन्हें simple tax invoice होता है जिसके अंदर party की detail, stock की detail, tax invoice number और date ही उने चाहिए होता है इस tdl file की मदद से हम अपने tax invoice को change कर सकते है तो आई देखते हैं tally की कौन से useful tdl है और किस तरीके से हम इसे use करेंगे और साथ ही में अगर आप हमारे youtube चैनल पे first time visit कर रहे हैं और अगर आपको हमारी ये video useful लगे तो आप हमारे youtube चैनल को subscribe करके साथ नवनी bell icon को press कर दीजे जिससे feature में आने वली सभी videos आपको time to time notification के थूँ मिलती है और साथ ही में अगर आप tdl files related और videos को देखना चाहते हैं तो हमारे youtube चैनल पे आपको ए complete playlist मिल जाएगी इसमें हमने tally की basic to advance सभी tdl files को detail के अंदर cover किया है तो आप हमारे youtube चैनल पे विजिट कीजिए और playlist विले session में जाकि इसको भी watch कर भीजिए इसका link भी आपको इस video के description में मिल जाएगा तो आएए आज की इस video को start करते हैं तो यहाँ पे हम अपनी computer screen में tally prime software के अंदर आ चुके तो आएए सबसे पहले हम आपको tally software में by default जो टेक्स होता है उसको दिखाते है तो उसके लिए get work tally में रहते हुए go to पे क्लिक कर दाते है shortcut किया alt plus g यहाँ पे search बार में लिखते है sales register एंड किसी भी एक sale के entry का वोपन कर लाते है इसका print लेते है control p से preview पर आते है old z से zoom करते है तो यह tally के अंदर by default इस तरीके का tax invoice आता है लेकिन कई बार हमें अपने business के अंदर इतनी सारी information के जुरत नहीं होती हमें simple अपने product की information ची होती है party की detail ची होता है date और tax invoice number ची होता है यह सारी information के जुरत हमें नहीं होती यही चीज इस TDL file की मदद से की जा सकती है तो आईए एक बार इस TDL file को active करने के बाद दुबारा से इसी text invoice का print दिखाते है तो TDL file को active करने के लिए control or T press कर दाते है F4 की press करते है पहले सबने TDL file को load किया वह एक बार उसको yes कर दाते है तो simple tax invoice से TDL है इसको yes कर दाते है accept कर आते है और दुबारा से sales register में आते है उसी sales के entry को भी एक बार open कर दाते है दुबारा से control P, preview और old Z तो आप देखेंगे यहां पर बिल्कुल simple तरीके सा आपको आपका tax invoice आ जाएगा जिसके अंदर आपको voucher number, voucher date, party का name और सिर्फ आपके product की information नीचे की तरफ GST शोर है और यह काफी simple तरीके सा आपको आ जाता है काफी सारे business के अंदर इस तरीके के tax invoice की जुरत पढ़ती है क्योंकि उनको जादा information वेगार अपने invoice के अंदर नहीं चुई होती इसको आप estimate slip की तरह भी इस्तमाल कर सकते है तो यह वह Tally की TDL है, simple tax invoice TDL Tally की यह TDL और जितनी भी आपको screen के उपर शोर है यह सारी आपको एक साथी provide की जाएंगी इन सभी TDL files की list आपको इस वीडियो का description में मिल जाएगी वहाँ पे click करके आप step पे step सभी TDL files को देख सकते है और यह जितनी भी TDL files है with videos आपको एक साथी provide की जाएंगी तो अगर आप TDL की यह और बाकी सभी TDL files free of course डाउनलोट करना चाते हैं तो यहाँ पे हम आपके लिए एक all-in-one offer लाएं जिसके अंदर आपको 5 training courses एक साथ provide के जाएंगे और साथ ही में Tally Prime की all TDL files free of course प्रोइट की जाएंगी इस offer में आपको Tally ERP9 basic to advanced course टैली प्राइम basic to advanced course, payroll management course, MS Excel basic to advanced course और साथ में advanced computer course यह 5 training course आपको एक साथ provide के जाएंगे और इन सभी courses के साथ आपको Tally Prime की all TDL files free of course प्रोइट की जाएंगी और साथ में feature में create होने वली सभी TDL files आपको free of course प्रोइट की जाएंगी इस offer की total cost 500, 500 के अंदर यह सभी courses with certificate आपको provide की जाएंगे और साथ ही में सभी TDL files आपको free of course प्रोइट की जाएंगी तो अगर आप इस offer के अंदर enroll करना चाहते हैं तो आप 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 बाय नाओ पे click करके इसमें enroll कर सकते हैं और इन सभी courses का access आपको lifetime तक दिया जाएगा और साथ ही में अगर आप इन सभी courses के बारे में और information लेना चाहते हैं तो हरे course के नीचे आपको more detail का option देख जाएगा आप इस पे click करके सभी courses के बारे में detail में सारी information देख सकते हैं यानि किस course में आपको क्या content दिया जा रहा है और किस course के साथ आपको certificate भी प्रोवेट के जा रहा है यह सारी information आपको detail के अंदर मिल जाएगी और साथ ही में अगर आपको इस offer और इन courses से related को information या कोई doubt है तो आप नीचे की तरफ इस contact form को fill करके अपने doubts और अपने questions को पूछ सकते हैं और इस वीडियो के description में आपको मारा WhatsApp नमबर मिल जाएगा आप WhatsApp के थुरू भी अपने doubts वेगरा पूछ सकते हैं और साथ ही में इस offer का link आपको इस वीडियो के description में मिल जाएगा वहाँ पे click करके आप हमारे इस website पे redirect हो जाएगे और यहाँ पे सारी information detail के अंदर देख सकते हैं और अगर आप इस offer के अंदर enroll करना चाहते हैं तो आप आप बाइन आप पे click करके 500 के अंदर इन सभी courses का फायदा उठा सकते और इन सभी courses के साथ साथ आपको teleprime की old tdl files free of post दी जाएगी तो आप आप इस offer में इंडरोल करना चाहेंगे और अपनी computer और अपनी accounting के knowledge को पहले से काफी ज़्यादे increase करना चाहेंगे Thanks for watching this video